तो ही guys welcome to my YouTube channel. Guys आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे class 10th का जो सामाजिक विज्ञान का बिल्कुल वायरल पेपर है, ठीक है, इसके बारे में पूरी डिटेल्स में हम बात करने वाले हैं। पेपर में कैसा पेपर आएगा, ठीक है, बिल्कुल 110% ऐसा ही पेपर आपके बोर्ड एग्जाम में आएगा और ये पेपर जो है बिल्कुल वायरल पेपर है, ठीक है, और यही पेपर आपके बोर्ड एग्जाम में ऐसा पेपर देखने को मिलेगा, ठीक है। तो ये इसमें आपका हम इस वीडियो में पूरी सॉल्यूशन के साथ आपको बताएंगे पेपर, और साथ ही साथ ये जो पेपर है ना ये बिल्कुल वायरल पेपर है, ठीक है, 2024 का बिल्कुल वायरल पेपर है 10th सामाजिक विज्ञान, और ऐसा ही आएगा पेपर 100% गारंटी के साथ आपकी बोर्ड एग्जाम में, और पूरा पेपर जो है उत्तर के साथ आपको मिलेगा, यानी पूरी सॉल्यूशन आपको इस वीडियो में दी, दी जाएगी। अगर आप भी 10th के छात्रों और आपको बोर्ड एग्जाम देना है, ठीक है, तो आप अपने लिए 10 मिनट का समय निकालकर इस पूरे वीडियो को देख लो, 110% ये आपके बोर्ड एग्जाम में मार्क्स पक्का कर देगा, ठीक है। तो आप कोई भी काम करो तो अपना 10 से 15 मिनट निकालकर इस वीडियो को पूरा देख लो, ठीक है, क्योंकि ये वीडियो अगर आप देख लेना तो आपकी बोर्ड एग्जाम के लिए काफी हेल्पफुल है। ऐसा ही आएगा आपका पेपर, और ये जो पेपर पूरे उत्तर के साथ रहेगा और मानचित्र कार्य सहित, ठीक है, जो मानचित्र आपको आता है भरने के लिए वो पूरा कार्य सहित इस वीडियो में हम देखेंगे, ठीक है। तो ये जो पेपर है ये पेपर आपका 20 नंबर का, इसमें बहुविकल्पी प्रश्न आते हैं, जैसे कि यहाँ पे कुछ सामान्य निर्देश दे दिए गए हैं, ठीक है। सबसे पहले तो आपको यहाँ पे अपना अनुक्रमांक भरना पड़ेगा और यहाँ पे अपना नाम भर लेना है, ठीक है। और ये जो होता है ये विषय का कोड होता है, ये पेपर कोड होता है, और ये जिस साल का पेपर होता है वो होता है, और यहाँ पे सब्जेक्ट। और यहाँ पे इसके लिए समय आपको 3 घंटे 15 मिनट का मिलता है, जिसमें कि 15 मिनट जो होता है ये प्रश्न पत्र को केवल और केवल पढ़ने के लिए दिया जाता है, ठीक है। और 3 घंटे का समय आपका बचता है, तो 1 घंटे आपको बहुविकल्पी यानी 20 बहुविकल्पी के लिए 1 घंटे का समय दिया जाएगा और 2 घंटे का समय आपको वर्णनात्मक प्रश्न के लिए दिया जाएगा, ठीक है। और जो 20 अंक का बहुविकल्पी उसका जो आ, ये आपका आंसर सही है उसको ओएमआर सीट पे भरना है, ये निर्देश दे दिया गया है। और यहाँ पे देख सकते हो आपकी खंड ब में 50 अंकों का है, ठीक है। इसमें वर्णात्मक 1, वर्णात्मक 2 एवं मानचित्र संबंधित 2 प्रश्न है। प्रत्येक प्रश्न के लिए निर्धारित अंक उनके सामने लिख दिया गया है। दिए गए मानचित्र को उत्तर पुस्तिका मजबूती के साथ संलग्न करना आवश्यक है। दृष्टि बाधित परीक्षार्थियों के लिए मानचित्र कार्य के स्थान पर अलग से प्रश्न लिख दिए गए हैं, ठीक है। तो यहाँ पे पहला क्वेश्चन है आपका बहुविकल्पी प्रश्न। देखो बहुविकल्पी प्रश्न, ठीक है, राष्ट्रवाद का प्रारंभ किस देश से हुआ? तो इस चीज को आपको देखो कहाँ पे भरना हमने बताया ओएमआर सीट पे। ये जैसे ओएमआर सीट आपकी बोर्ड एग्जाम में दिया जाएगा आपको, इस तरह का, ठीक है। यहाँ पे आपके जिले का नाम होगा और यहाँ पे केंद्र का कोड होगा, यहाँ पे आपका अनुक्रमांक होगा, यहाँ पे आपका विषय होगा, जो विषय है जैसे ये सामाजिक विज्ञान, तो यहाँ पे लिखा रहेगा सामाजिक विज्ञान, ठीक है। और यहाँ पे प्रश्न पत्र संख्या क्या है वो चीजें यहाँ पे पड़ी रहेंगी और इस तरह से यहाँ पे आपको अपना हस्ताक्षर कर लेना है। एंड यहाँ पे पहला अक्षर और दूसरा अक्षर ये चीजें डालना पड़ता है, डी जेड, तो यहाँ पे डी जेड डालने के बाद इस तरह से आपको कलर कर देना है, ठीक है। और देखो यहाँ पे जो पहला क्वेश्चन हमारा वो दे रखा है, राष्ट्रवाद का प्रारंभ किस देश से हुआ? जर्मनी, इटली, फ्रांस, रूस। तो इसका सही आंसर है फ्रांस, ठीक है। तो फ्रांस जो तीसरा वाला क्वेश्चन है, इस तरह से आपको सी को क्या करना है, इस तरह से कलर कर देना है बाल पॉइंट पेन से, ठीक है। ब्लैक से भी कर सकते हो, ब्लू से भी कर सकते हो। तो इस तरह से आपको बना। जैसे यहाँ पे दूसरा हो गया, जर्मनी के एकीकरण में मुख्य भूमिका किसकी थी, ठीक है। इधर का ऑटो वान बिस्मार्क की, कि नेपोलियन की, विलियम प्रथम की, कि सभी की, ठीक है। तो ये ऑटो वान बिस्मार्क की थी, यानी दूसरा का क नंबर, तो दूसरा का ए सही हो रहा था। इस तरह से ए को आपको क्या कर देना है, कलर कर देना है, ठीक है। तो ये चीजें हो गई ओ एम आर का फंडा, इस तरह से आपको सॉल्व करना है। एंड यहाँ पे जो नेक्स्ट क्वेश्चन है तीसरा, असहयोग आंदोलन का मुख्य कारण क्या था, ठीक है। प्रथम विश्व युद्ध की रॉलेट एक्ट की खिलाफत आंदोलन की चौरी चौरा कांड। देखो जो असहयोग आंदोलन था ना, उसका मुख्य कारण रॉलेट एक्ट था, क्योंकि अंग्रेजों के द्वारा रॉलेट एक्ट पास कर दिया गया था, इसके विरुद्ध गांधी जी ने असहयोग आंदोलन छेड़ दिया, ठीक है। अब इसके बाद चौथा नंबर क्वेश्चन है कि महामंदी का प्रारंभ किस वर्ष हुआ था, ठीक है। देखा 1910, 1924, 1934, 1929। तो महामंदी का जो प्रारंभ था वो उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी में हुआ था, यानी कि आपका विश्व युद्ध के बाद हुआ था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। यहाँ पे पांचवा नंबर क्वेश्चन दे रखा है कि भारत का सर्वाधिक उपजाऊ मिट्टी है, ठीक है। दे रखा है जलोढ़ मिट्टी है कि लाल मिट्टी है कि लेटेराइट मिट्टी की पर्वतीय मिट्टी है। तो भारत की जो सर्वाधिक उपजाऊ मिट्टी है वो जलोढ़ मिट्टी है, ठीक है। कौन सी मिट्टी है? जलोढ़ मिट्टी है। एंड नेक्स्ट जो क्वेश्चन है छठा नंबर दे रखा है, सुंदरवन राष्ट्रीय पार्क किस राज्य में स्थित है? दे रखा असम में है कि पश्चिम बंगाल में कि उड़ीसा में कि मध्य प्रदेश में, ठीक है। तो सुंदरवन राष्ट्रीय पार्क जो स्थित है वो आपका है पश्चिम बंगाल में। एंड यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन सातवां है, टिहरी बांध किस नदी पर बनाया गया है? यमुना नदी पर, रामगंगा नदी पर, भागीरथी एवं भिलांगना नदी पर कि शारदा नदी पर? देखो ये जो टिहरी बांध है ये आपका भागीरथी एवं भिलांगना नदी पर बनाया गया है। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन आठवां नंबर देख लेते हैं, निम्नलिखित में कौन सी रबी की फसल है? धान है कि गेहूं है कि मक्का है कि बाजरा है, ठीक है। जो रबी की फसल होती है, रबी की बुआई जो होती है वो शीत ऋतु में होती है और ग्रीष्म ऋतु में इसकी कटाई होती है, यह है आपका गेहूं, ठीक है।
एंड यहाँ पे नाइन नंबर क्वेश्चन दे रखा है, रानीगंज कोयले की खान स्थित है, बिहार में है कि पश्चिम बंगाल में है कि उड़ीसा में है कि झारखंड में है? तो ये आपका पश्चिम बंगाल में रानीगंज कोयले की खान स्थित है। एंड यहाँ पे टेन नंबर क्वेश्चन देखेंगे, सार्वजनिक वितरण प्रणाली का क्या तात्पर्य? सार्वजनिक वितरण प्रणाली मतलब आप समझ रहे हो जो आपको राशन मिलता है, ठीक है, कोटे की दुकान से राशन, उस वही है सार्वजनिक वितरण प्रणाली। उसका क्या तात्पर्य? खाद्य उपलब्धता, महंगाई को कम करना, लोगों की आर्थिक सहायता करना या आवश्यक वस्तु के कम मूल्य पर उपलब्धता, ठीक है। तो ये जो चीजें है ना कि आपको आवश्यक वस्तु क्या है, चावल है, गेहूं है, ठीक है, ये बहुत ही आवश्यक वस्तु थी, इसका क्या है, कम मूल्य पर आपको मिलता है इस चीज को, ठीक है। एंड यहाँ पे हम इलेवन नंबर क्वेश्चन देखेंगे कि यहाँ पे विदेशी व्यापार किसके मध्य होता है, ठीक है। तो यहाँ पे दे रखा है ये दो देशों के मध्य, दो गांवों के मध्य, दो प्रदेशों के मध्य, दो नगरों के मध्य। अब देखो विदेशी व्यापार जो होता है ना वो दो देशों के मध्य होता है। किसके मध्य होता है? दो देशों के मध्य होता है। प्रदेश के मध्य होगा तो प्रदेशी, दो प्रदेशों के मध्य होगा ही नहीं। तो ये जो विदेशी व्यापार है दो देशों के मध्य होता है। जिससे हम आप भारत से अमेरिका जाओगे तो ये कहा जाएगा कि आप विदेश गए हो, ठीक है, तो वो एक देश है। तो उसी तरह ये व्यापार है, दो देशों के बीच होने वाले व्यापार को हम कौन सा व्यापार कहेंगे? विदेशी व्यापार। निम्नलिखित में से कौन सा विषय राज्य सूची में नहीं है? देखो पुलिस, कृषि, सिंचाई, मुद्रा, ठीक है, तो ये जो मुद्रा है ये आपका राज्य सूची में नहीं है, ठीक है, इसे वित्त मंत्रालय जारी करता है। एंड यहाँ पे थर्टी नंबर क्वेश्चन देखेंगे कि भारत में पंचायती राज की स्थापना हुई थी 1980, उन्नीस सौ उनसठ, उन्नीस सौ बानवे में, 2004 में। ये हुआ था आपका उन्नीस सौ बानवे ईस्वी में भारत में पंचायती राज की स्थापना। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। एंड गाइस नेक्स्ट जो क्वेश्चन वो है आपका लोकतंत्र के लिए चुनौती है, ठीक है। क्या है चुनौती लोकतंत्र के लिए? भ्रष्ट नेता है कि अशिक्षित नागरिक है कि सांप्रदायिकता है कि ये सभी है, ठीक है। देखो एक नेता भ्रष्ट रहेगा तो वो भी लोकतंत्र के लिए चुनौती रहेगा, अशिक्षित नागरिक भी रहेंगे, सांप्रदायिकता भी रहेगा, ये सभी आपका आंसर करेक्ट हो जाएगा। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं फिफ्टीन नंबर, ये दे रखा है कि निम्न में से किसको कृषि क्षेत्र कहते हैं? प्राथमिक क्षेत्र को कि द्वितीय क्षेत्र को कि तृतीय क्षेत्र को कि चतुर्थ क्षेत्र को, ठीक है। तो ये हो जाएगा आपका प्राथमिक क्षेत्र को। कभी कभी यही क्वेश्चन इस तरह से दे देता है कि प्राथमिक क्षेत्र को कि द्वितीय क्षेत्र को कि तृतीय क्षेत्र की सभी को, ठीक है। तो आपको प्राथमिक चिकित्सक करेक्ट आंसर होगा इसका। एंड यहाँ पे सोलह नंबर क्वेश्चन देखा है, विश्व व्यापार संगठन की स्थापना निम्नलिखित में से किस वर्ष हुई थी? वर्ष उन्नीस सौ छियासी, वर्ष उन्नीस सौ पंचानवे में, वर्ष दो हज़ार एक में, वर्ष दो हज़ार चार में, ठीक है। तो इसकी स्थापना उन्नीस सौ छियासी ईस्वी में हुई थी।
एंड यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन की एक मार्क किन वस्तुओं के लिए प्रमाणित चिन्ह है, ठीक है। देखो ये उपयोग की वस्तु, सेवा वस्तु, खाद्य पदार्थ, इलेक्ट्रॉनिक वस्तु। आप देखोगे कि कोई मसाला लोगे तो उस पर भी, या कोई खाने वाला प्रोडक्ट होगा तो उस पर ये खा, ये एक मार्ग का सिंबल लगा होता है, लिखा होता है एक मार्ग, ठीक है। तो ये खाद्य पदार्थ पे लिखा होता है। एंड यहाँ पे 18 नंबर क्वेश्चन दे रखा है कि वंदे मातरम गीत के रचयिता कौन है, ठीक है। तो दे रखा है रविन्द्रनाथ टैगोर है कि सोहनलाल द्विवेदी है कि बंकिम चंद्र चटर्जी है कि रामधारी सिंह दिनकर है। ये आपका करेक्ट आंसर होगा बंकिम चंद्र चटर्जी वंदे मातरम गीत के रचयिता है। एंड यहाँ पे 19 नंबर क्वेश्चन है कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने पूर्ण स्वराज प्राप्त करने का लक्ष्य कब घोषित किया, ठीक है। वर्ष 1920, वर्ष उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी में, वर्ष 1930 ईस्वी में, वर्ष 1942 ईस्वी में, ठीक है। तो ये कब घोषित किया था? वर्ष उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी में। एंड 20 नंबर क्वेश्चन दे रखा है कि निम्नलिखित में से संचार का माध्यम कौन सा है? वायु सेवा, रेल सेवा, दूरदर्शन, जल सेवा। तो देखो ये सब क्या है, एक तरह का, ये कौन सी सेवा है? वायु सेवा वायु से होती है, रेल सेवा रेल के द्वारा होती है, जल सेवा नाव के द्वारा होती है। तो ये दूरदर्शन जो होता है ये संचार का माध्यम है। एंड यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। यहाँ से आपका आ जाता है खंड ब, ठीक है। और खंड ब में आपको वर्णात्मक प्रश्न देखने को मिलेगा, ये वर्णात्मक वन और वर्णात्मक टू मिलेगा। ये टोटल आपका पचास अंक का होगा। कितने अंक का होगा? पचास अंक का होगा। यहाँ पे जो भी क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन का जो उत्तर आपको लिखना वो कितने शब्द में लिखना है? अस्सी शब्द में, ठीक है। तो ये दे रखा कि फ्रांस की क्रांति कब शुरू हुई और उसका मुख्य कारण क्या था फ्रांस की क्रांति शुरू होने का, ठीक है। तो यहाँ पे सबसे पहले आपको खंड ब करे तो खंड ब डाल दो, वर्णात्मक प्रश्न वन करे तो वर्णात्मक प्रश्न वन डाल देना है। एंड यहाँ से आपको शुरू करना है कि प्रश्नोत्तर संख्या एक का उत्तर हम लिख रहे हैं। हेडिंग डालनी है फ्रांस की क्रांति, ठीक है। देखो फ्रांस की जो क्रांति हुई थी, शुरू हुई थी, वो पांच मई सत्रह सौ नवासी ईस्वी में लुई सोलहवें के शासनकाल में हुई थी। अब देखो जो भी क्रांति होता है ना, उसका कारण जो होता है, कहीं ना कहीं क्रांति जो होती है वो किसी के दोषपूर्ण शासन के या उनके दुर्व्यवहार के चलते लड़ी जाती है, उनके कुशासन के द्वारा लड़ी जाती है, मतलब वो अत्याचार जनता पे करे इस वजह से लड़ी जाती है, ठीक है। तो ये भी क्रांति इसी वजह से हुई थी आपकी। तो यहाँ पे कारण क्या था? फ्रांस की क्रांति के प्रमुख कारण निम्नलिखित थे। पहला कारण जो है वो दोष युक्त शासन व्यवस्था, ठीक है, दोषपूर्ण शासन व्यवस्था। फ्रांस की क्रांति का प्रमुख कारण वहां की दोषपूर्ण शासन व्यवस्था थी। लुई सोलहवें की फिजूल खर्ची से राजकोष खाली हो गया था, ठीक है। ऐसी स्थिति में शासन ने जनता पर कर भार बढ़ाने के लिए नए नए कर लगाने का नियम ला दिया, यानी प्रस्ताव पारित कर दिया, जिसका जनता ने खुलकर विरोध किया। तो जनता ने विरोध किया, ठीक है।
राज्य एवं राज्य स्वयं अपने अधिकारों द्वारा कर वसूल नहीं करता था, अपितु यह अधिकार सबसे अधिक बोली देने वाले व्यक्ति को दिया जाता था, जिसने फ्रांस के लोगों में असंतोष की भावना को प्रबल किया। इस स्थिति से फ्रांस की तत्कालीन आर्थिक स्थिति क्रांति का एक प्रमुख कारण बन गई। ठीक है, तो देखो आपको बोर्ड एग्जाम में कैसे सामाजिक विज्ञान का कॉपी लिखना, बिल्कुल ऐसे ही लिखना है। एंड यहाँ पे मैं आपको ये भी बताऊंगा, आप वीडियो को शुरू से अंत तक जरूर देखिएगा और वीडियो को एक लाइक जरूर कर दिया करिए आप। ठीक है, आप लोग के लिए हम लोग बहुत मेहनत करते हैं, तो आप एक लाइक जरूर किया करिए। एंड यहाँ पे नेक्स्ट है कि सामाजिक असमानता। ठीक है, सामाजिक असमानता फ्रांस की क्रांति का एक महत्वपूर्ण कारण सामाजिक असमानता थी। यानी कि समाज में क्या किया गया था, उच्च नीच का भाव। ठीक है, नीच जो नीच क्वालिटी के लोग थे, नीच स्तर के लोग थे, उनसे कुछ अलग ही व्यवहार किया जाता था। तो ये वही चीजें बताया गया है कि महत्वपूर्ण कारण सामाजिक असमानता थी। फ्रांस की क्रांति के समय समाज दो वर्गों में विभाजित था। प्रथम वर्ग जो था वो कुलीन वर्ग था तथा पादरी वर्ग था, तथा पादरी वर्ग में आता था जो करों का भुगतान नहीं करता था, जबकि दूसरे वर्ग में किसान तथा अन्य श्रमिक आते थे जो अत्यधिक करों का भुगतान करते थे। ठीक है, तथा उनकी सामाजिक स्थिति भी ठीक नहीं थी। तो आपको इतना लिखना पड़ेगा कितने नंबर के लिए, चार नंबर के लिए। ठीक है, तब जाकर आपको चार नंबर मिलेंगे, यानी कि अस्सी वर्ड का मतलब हमने दो पेज लिख दिया, तब जाकर हमें चार नंबर यहाँ पे मिलेंगे। ठीक, तो आपको इतना लिखना पड़ेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे गाइस दे रखे असहयोग आंदोलन की मुख्य कारण क्या थे। ठीक है, तो सबसे पहले आपको असहयोग आंदोलन इस तरह से हेडिंग डाल देना है। असहयोग आंदोलन एक अगस्त उन्नीस सौ बीस को शुरू हुआ था, क्योंकि इसी दिन एक अगस्त उन्नीस सौ बीस को बाल गंगाधर तिलक का निधन हो गया था। कांग्रेस ने गांधी जी की इस योजना को स्वीकार कर लिया। जब ब्रिटिश सरकार ने कांग्रेस की मांगों को मानने से इनकार कर दिया तब तथा जून उन्नीस सौ बीस में इलाहाबाद में, यानी अब ये प्रयागराज में, सर्वदलीय सभा ने और विधा विद्यार्थियों ने सरकारी स्कूलों और कॉलेजों न्यायालयों में जाना बंद कर दिया। ठीक है, इसके कारण क्या था, आपको हेडिंग डालना है। असहयोग आंदोलन के प्रमुख तीन कारण थे। पहला था स्वराज की प्राप्ति करना। ठीक है, खिलाफत का मुद्दा लेकर सरकार पर दबाव बनाया गया। एंड यहाँ पे पंजाब में सरकार की बर्बर कार्रवाई के खिलाफ न्याय प्राप्त करना और रॉलेट एक्ट, जलियांवाला बाग हत्याकांड। ठीक है, ये सब क्या था, असहयोग आंदोलन के कारण थे। यही सब क्या है, असहयोग गांधी जी को असहयोग आंदोलन करने के लिए मजबूर किए। ठीक है, इसके बारे में आपको डिटेल्स में लिखनी है। स्वराज की प्राप्ति यानी अपने राज्य की प्राप्ति करने के लिए असहयोग आंदोलन किया गया था। खिलाफत मुद्दा लेकर सरकार पर दबाव बनाना। ठीक है, तो ये सब चीजें थी इनके असहयोग आंदोलन के प्रमुख कारण। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन। यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन दूसरा नंबर है, सत्ता के क्षैतिज वितरण का अर्थ स्पष्ट कीजिए, साथ ही भारत के संदर्भ में उदाहरण भी प्रस्तुत कीजिए। ठीक है, तो यहाँ पे सबसे पहले प्रश्नोत्तर संख्या दो डाल देना है, सत्ता के क्षैतिज वितरण। ठीक है, जब शासन के विभिन्न अंग जैसे विधायिका, कार्यपालिका और न्यायपालिका के बीच सत्ता के बंटवारे की व्यवस्था हो तब इसे सत्ता का क्षैतिज वितरण कहा जाता है। ठीक है, यानी कि कोई भी सत्ता हो, सरकार बनाती हो, उसकी जो शासन व्यवस्था है विभिन्न अंग, जैसे विधायिका में हो गई, कार्यपालिका का कोई सदस्य बन गया, कोई न्यायपालिका का बन गया, तो इस तरह से यानी सत्ता का क्या हो गया, बंटवारा हो गया। तो इसी को हम क्या कहते हैं, सत्ता की क्षैतिज वितरण। ठीक है, एंड यहाँ पे दूसरा क्या है कि भारत में राष्ट्रपति और मंत्रिपरिषद कार्यपालिका के रूप में कार्य करते हैं। वैसे ही संघ विधायिका तथा सर्वोच्च न्यायालय न्यायपालिका के भाग होते हैं। इनके बीच शक्तियों का विभाजन होता है ताकि कोई भी सत्ता का असीमित उपयोग न कर सके। ठीक है, यानी कि किसी एक के हाथ में सत्ता देने से वो उसका असीमित उपयोग कर सकता है, उसका दुरुपयोग कर सकता है अपने सत्ता का। इस वजह से इन इसको क्या कर दिया गया है, बांट दिया गया है इन सत्ता के क्षैतिज। ठीक है, और तीसरा कि हर अंग एक दूसरे पर अंकुश रखता है। जैसे कि आपका कोई भी बड़ा आपसे, जैसे कि आ, कोई भी सर, ये प्रधानमंत्री, ठीक है, वो विधायकों पर क्या करेंगे, अंकुश रखेंगे। ठीक है, अगर वो विधायकों को अगर गलत काम करता है, बिगड़ दिए, तो उसे डर रहेगा कि हमको सत्ता से निकाल दिया जाएगा, ठीक है, हमसे सीट छीन ली जाएगी। तो देखो, बांटने का मतलब क्या हुआ कि एक दूसरे पर दबाव बना, तो वही चीजें हैं, हर अंग एक दूसरे पर अंकुश रखता है। जैसे भारतीय न्यायपालिका विधायिका और कार्यपालिका न्यायपालिका के कार्यों पर अंकुश रखता है। ठीक है, आगे भी है। और यहाँ पे विधायिका और कार्यपालिका न्यायपालिका के इस प्रकार की शक्ति को संतुलित रखते हैं। ठीक है, एंड यहाँ पे नेक्स्ट जो क्वेश्चन है आपका, एंड यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन है गाइस कि भूक्षरण रोकने के कोई तीन उपाय बताइए। ठीक है, उपाय सुझाइए। भूक्षरण का मतलब होता है कि मृदा का, ठीक है, मिट्टी का अपने एक जगह से हवा या वायु के माध्यम से या पानी के माध्यम से बहकर एक स्थान से दूसरे स्थान पर चला जाना ही भू का क्षरण कहलाता है। यानी उस भू का क्या हो गया, क्षरण हो गया। ठीक है, को रोकने के निम्न उपाय किए जा सकते हैं। देखो, इसके रोकने के क्या क्या उपाय हो सकते हैं। वन लगाना, वृक्षों की जो जड़ें होती है मिट्टी के कणों को आपस में जकड़े रहती हैं, जिससे मिट्टी का कटाव रुक जाता है। ठीक है, तो वन लगा देंगे मृदा क्षरण को रोकने के लिए। घास लगाना, घास की जड़ें भी मिट्टी के कणों को आपस में बांधे रखती है तथा मिट्टी को बहने से रोकती है। ठीक है, तो इस तरह से मृदा क्षरण को रोका जा सकता है। एंड यहाँ पे खेतों में मेड़बंदी करना, खेतों के चारों ओर मेड़बंदी करवाकर भी मिट्टी के कटाव को रोका जा सकता है। ठीक है, जैसे कि आप क्या कर दिए कि अपने खेत में एक मेड़ बना दिए इस तरह से, तो देखो जब भी पानी आएगा तो इस मेड़ के यहाँ रुकेगा। ठीक है, इस खेत से पानी आएगा तो इस मेड़ के यहाँ रुकेगा, तो ये क्या होगा, इसके कुछ मिट्टी होंगे तो यहीं जम जाएंगे। जमने के बाद यहाँ पानी रुकेगा तो धीरे धीरे अपना पानी जब ज्यादा होगा तो यहाँ से बहकर दूसरे खेत में जाएगा। ऐसे में आपकी खेत की मिट्टी दूसरे खेत में नहीं जाएगी। एंड यहाँ पे चौथा जो है, चौथा आपका है सीढ़ी नुमा खेत बनाना। ठीक है, जैसे कि पहाड़ी क्षेत्रों में क्या होते हैं कि पहाड़ होते हैं, जैसे चाय की खेती होती है तो पहाड़ पे अगर इस तरह से वो खेत रहेगा तो यहाँ से पानी अगर बहेगा तो सीधा पूरा नीचे आ जाएगा, तो यहाँ पे बिल्कुल पत्थर बचेगा, ठीक है। तो ऐसे में आपको क्या करना है कि जब जैसे पहाड़ी क्षेत्रों में आप खेती कर रहे हो तो आपको इस तरह से सीढ़ी नुमा खेत बना लेना है। किस तरह? सीढ़ी नुमा, ठीक है। क्योंकि अगर यहाँ से पानी बह कर आएगी तो सबसे पहले यहाँ आएगी, यहाँ पे मेड़ का निर्माण कर दो, फिर यहाँ पानी बैठेगी, फिर धीरे धीरे यहाँ पे आएगी, फिर यहाँ से फिर धीरे धीरे यहाँ पे आएगी, ठीक है। ये कहेगा नहीं आपकी मिट्टी नहीं बहेगी। तो सीढ़ी नुमा खेत पहाड़ी ढलानों पर बनवा कर भी मिट्टी के कटाव को रोका जा सकता है। एंड यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, कृषि की किन्हीं तीन समस्याओं का उल्लेख कीजिए। काफी important, most very very important, इसे आप लिख दो, ठीक है। जितने भी बेरी लगाओगे उतना ये कम इंपॉर्टेंट नहीं है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो कृषि की तीन समस्याओं को क्या लिखना है आपको इस तरह से ये देख सकते हो, ठीक है। भारतीय कृषि की तीन समस्याएं क्या है, इस प्रकार है। उर्वरक और रासायनिक खादों का प्रयोग न करने के कारण भूमि की उत्पादकता कम तथा फसल उत्पादन भी कम होता है, ठीक है। भारतीय कृषि के पिछड़ेपन का क्या कारण है? अब देखो, इनके पास जो भारत के किसान होते हैं ये पढ़े लिखे कम होते हैं और कौन सा दवाई अच्छा है, ठीक है, कौन सा छिड़कना चाहिए, कौन सा ब्रांड, इन सब चीज़ों की जानकारी नहीं होती है। और भारतीय कृषि प्रायः मानसूनी वर्षा, मृदा, प्राकृतिक उर्वरता तथा अन्य पर्यावरणीय तत्वों पर निर्भर रहता है, ठीक है। हमारा जो किसान है, हमारी भारतीय कृषि है, वो सत्तर परसेंट जो कृषि है वो केवल मानसून पर निर्भर। अगर वर्षा हुई तो आपका अनाज उत्पन्न होगा, अगर नहीं हुई तो वो अनाज नहीं उत्पन्न होगा, ठीक है। मृदा की प्राकृतिक उर्वरता पर निर्भर है कि जो मिट्टी में उर्वरक है, खाद है, वही रहने दी जाए तथा अन्य पर्यावरणीय तत्वों पर भी निर्भर करती है। तीसरा है जो भारत की किसान का जीवन स्तर निम्न होने के कारण ये लोग आधुनिक कृषि नहीं कर सकते हैं, क्योंकि देखो ये आधुनिक उपकरण का उपयोग नहीं करते। ये क्या करते हैं, इनके पास पुराने से पुराने उपकरण रहते हैं, ठीक है, जो कि लागत ज़्यादा लगती है और काम कम करते हैं, ठीक है। पुराने इंजन रख लेंगे और फटे पाइप होते हैं, जैसे कि कृषि अगर खेत के लिए पानी सींचे तो उसका बीस परसेंट पानी तो रास्ते में ही बह जाता है, जिससे उनका टाइम लगता है, ठीक है। और कृषि उपकरण भी पुरानी प्रकृति की होती है, मॉडर्न कृषि उपकरण नहीं होते हैं। ये लोग धन कमाने के लिए कृषि नहीं करते, बल्कि अपने और अपने परिवार की उदर पूर्ति के लिए कृषि करते हैं, ठीक है। भारतीय किसान जो होते हैं वो काफ़ी परेशान और लाचार होते हैं। ये कमाने के लिए कृषि नहीं करते, अपने जीविकोपार्जन करने के लिए, अपने नमक तेल को चलाने के लिए ये कृषि करते हैं। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं गाइस, यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है, ठीक है, अथवा इसमें दे रखा उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ छियासी की प्रमुख विशेषताएं लिखी, ठीक है। तो ये भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। और यहाँ पे भारतीय कृषि पर वैश्वीकरण के प्रभाव की संक्षिप्त व्याख्या कीजिए, ठीक है। इन दोनों में से आपको कोई एक करना है।
तो ये भी आसान है, इसकी मैंने ऑलरेडी वीडियो डिटेल्स में बताई, वहां पे आप जाकर देख लेना। ये वाला क्वेश्चन देख लो आप, ठीक है। चौथा पे राष्ट्रीय व्यापार तथा अंतर्राष्ट्रीय व्यापार में अंतर बताइए, इसका अथवा वाला इंपॉर्टेंट है, ठीक है। ये राष्ट्रीय व्यापार तथा अंतर्राष्ट्रीय व्यापार प्रश्नोत्तर संख्या चार, राष्ट्रीय तथा अंतर्राष्ट्रीय व्यापार में निम्नलिखित अंतर है, ठीक है। राष्ट्रीय जो जो व्यापार होते हैं, इस प्रकार का व्यापार देश के अंदर ही होता है, जैसे राज्यों के बीच व्यापार होता है, ठीक है। राष्ट्रीय व्यापार जो होता है, जैसे आप यूपी के हो तो अगर आप गुजरात को से कोई सामान लेते हो, ठीक है, जैसे गुजरात से कपास ले लिए, कपड़ा ले लिए, तो ये व्यापार जो होता है वो राष्ट्रीय व्यापार के अंतर्गत आता है। अंतर्राष्ट्रीय व्यापार क्या है, इस प्रकार का व्यापार दो देशों के बीच होता है, जैसे भारत तथा ब्रिटेन के बीच व्यापार, ठीक है। भारत और सऊदी अरब के बीच जैसे तेल का जो व्यापार है, जो आपका डीजल पेट्रोल, ये ये जो व्यापार है ये भी अंतर्राष्ट्रीय व्यापार के अंतर्गत आता है, ठीक है। इसके अंतर्गत अतिरिक्त उत्पादक एक प्रदेश से दूसरे प्रदेश को भेजा जाता है। जैसे कोई की कोई प्रदेश में ज्यादा से ज्यादा कपास होता है तो वो क्या करता है, अपने अत्यधिक कपास को दूसरे देश में, दूसरे प्रदेश में ट्रांसफर कर देता है, भेज देता है, ठीक है। और कहीं पे जैसे कि ज़्यादा से ज़्यादा बालू होता है, गिट्टी होता है, सीमेंट हो, सारी ये लोहा होता है, तो वो अपना क्या करता है, एक राज्य से दूसरे राज्य को दे देता है। इसके अंतर्गत अतिरिक्त उत्पादक एक देश से दूसरे देश को भेजा जाता है, जिससे हमने बताया कि सऊदी अरब में जैसे तेल होता है तो एक देश से दूसरे देश में भेज दिया जाता है। यह प्रादेशिक असंतुलन को मिटाता है, ठीक है। जैसे कि आपके क्षेत्र में जो आपका राज्य है वहाँ पे कुछ जैसे सेब नहीं हो रहा है, ठीक है, तो सेब को क्या करा दूसरे राज्य में पहुंचाया जाता है, तो वहां से उसकी जो असंतुलन असंतुलन ये असंतुलन है उसे वो क्या करता है, मिटाता है, ठीक है। और यह देशों के मध्य असंतुलन को मिटाता है। और नेक्स्ट देख लेते हैं इसमें ये जो होता है, जिनको यहाँ पे कुछ उदाहरण दे दिया है, जैसे पंजाब और हरियाणा अपने अतिरिक्त गेहूं को अन्य राज्यों में भेजते हैं, ये राष्ट्रीय व्यापार का उदाहरण है। भारत अपना अतिरिक्त लौह अयस्क जापान को भेजता है, यह अंतर्राष्ट्रीय व्यापार का उदाहरण है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे वर्णनात्मक प्रश्न आता है दो, जिसका उत्तर आपको 150 शब्द में लिखना है और ये छह नंबर का है, ठीक है। देखो यहाँ पहला क्वेश्चन कि यूरोप में राष्ट्रवाद के उदय, जर्मनी में इटली के एकीकरण का योगदान बताइए। ये जो है चार चार पेज में जाएंगे, ठीक है। इनकी पूरी डिटेल्स वीडियो हमारे चैनल पे अवेलेबल है, वहां से आप जाकर देख लो। और यहाँ पे अथवा Bretton Woods, twin Bretton Woods की जुड़वा संतान किन्हें कहा जाता है। एंड यहाँ पे छठा क्वेश्चन की भारत भारत में स्थानीय स्वशासन के किन्हीं तीन गुणों एवं समस्याओं का उल्लेख कीजिए, ठीक है। ये छह नंबर के हैं। अथवा ये क्वेश्चन नहीं आता, सामाजिक विभाजन किस तरह से राजनीति को प्रभावित करते, दो उदाहरण भी दीजिए। एंड यहाँ पे सातवां क्वेश्चन है कि संसाधन का अर्थ लिखिए, एक संसाधन के रूप में भूमि का उपयोग किन उद्देश्यों के लिए किया जाता है, व्याख्या कीजिए, ठीक है। तो संसाधन आप भूमि तो जानते हो कि किस उद्देश्य के लिए किया जाता है, कृषि, ठीक है। भारत में पाई जाने वाली मुख्य फसलों पर एक लेख लिखिए, जैसे आपका हो गया गेहूं हो गया, धान हो गया, इन पे आपको क्या करना है, एक लेख लिखना है, इनकी बुआई के समय क्या है, इनकी कटाई के समय क्या है, ठीक है, इनकी रोपाई का क्या समय है, ये सब चीजें। और वैश्वीकरण ने किस तरह भारतीय अर्थव्यवस्था की सहायता की, उचित उदाहरणों से समझाइए। ये आठवां क्वेश्चन की प्राथमिक एवं द्वितीयक क्षेत्रों की विशेषताओं की विवेचना कीजिए, ये नहीं आता तो इसको आपको हल कर लेना है, ठीक है।
एंड यहाँ पे आ जाता है मानचित्र से संबंधित प्रश्न नवा नंबर, निम्नलिखित में से स्थानों को भारत की रेखा के मानचित्र पर इस चिन्ह द्वारा नाम से दर्शाइए, जिसके लिए आपको नाम दर्शाने के लिए आधा नंबर और उसके सही जगह को लिखने के लिए आपको आधा नंबर दिया जाएगा। जैसे यहाँ पे है कि वह स्थान जहाँ अंग्रेजों ने अपनी पहली राजधानी बनाई, ठीक है, तो इसके लिए हमें मानचित्र लेना पड़ेगा और अंग्रेजों ने जो पहली राजधानी बनाई थी वो आपकी कहाँ बनाई थी, कोलकाता। तो ये चीजें ना प्रश्न नंबर नाइन का उत्तर आपको क्या करना पड़ेगा, कॉपी लेनी पड़ेगी इस तरह से, और कॉपी में यहाँ पे डालकर प्रश्न नंबर, प्रश्नोत्तर संख्या नाइन का उत्तर आपको लिखना है, ठीक है। तो यहाँ पे कोलकाता पहला में क्या था, पहला का कोलकाता है, तो यहाँ पे हम पहले का क्या लिख देंगे, कोलकाता। ये चीजें लिखना है, ठीक है। तो आधा नंबर इसका मिलता है और आधा नंबर आपको भारत के नक्शे में दर्शाने का। एंड यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन है मानचित्र वाले में, वह स्थान जहाँ चौ ये चौरी चौरा कांड हुआ था, ठीक है। तो ये आपका कहाँ हुआ था, ये यहाँ इलाहाबाद के सटीक ऊपर, ये उत्तर प्रदेश का स्थान है, यहाँ पे गोरखपुर में हुआ था चौरी चौरा कांड, ठीक है। तो ये गोरखपुर आपको कॉपी में भी लिखना और यहाँ पर दर्शाने का आधा नंबर मिलता है। एंड यहाँ पे है वह वह स्थान जहाँ प्रसिद्ध स्वर्ण मंदिर स्थित है, ये अमृतसर में स्थित है, यहाँ पे है अमृतसर बिल्कुल ऊपर। इसके बाद है वह स्थान जहाँ आनंद भवन स्थित है, तो ये प्रयागराज इलाहाबाद में स्थित है यहाँ पे। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन, वह स्थान जहाँ भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का प्रथम अधिवेशन हुआ, तो ये हुआ था आपका कहाँ पे, मुंबई, ठीक है। ये चीजों को मुंबई यहाँ पे दर्शाने के बाद कॉपी में लिखना है, आधा नंबर उसके मिलते हैं आपको। एंड ये जो चीजें होती है ना, ये दृष्टिबाधित परीक्षार्थियों के लिए होता है, इसके लिए आपको सर्टिफिकेट लगाना पड़ता है उसका। यही चीजें होती है, केवल इसका आंसर आपको लिखना पड़ेगा, इसके लिए आपको एक नंबर मिलेंगे, ठीक है। नेक्स्ट देख ले, नेक्स्ट आपका है कि ख, ठीक है, नौवां का ख, दिए गए भारत के मानचित्र में निम्नलिखित को दर्शाइए। नागार्जुन सागर बांध चिन्ह द्वारा नाम से, ठीक है। तो देखो जो नागार्जुन सागर बांध है वो आपका कहाँ पे है, ठीक है। तो देखो नागार्जुन सागर बांध यहाँ पे पड़ता है, कहाँ पड़ रहा है, यहाँ पे पड़ रहा है, ठीक है। तो इसको सिंबल कौन सा दिया गया, ये सिंबल दिया है। तो इसको जब भी हम दर्शाएंगे तो इस सिंबल से ही दर्शाएंगे, ठीक है। एंड यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन, बॉक्साइट उत्पादक का एक क्षेत्र चिन्ह द्वारा नाम से। तो देखो जो बॉक्साइट उत्पादक का क्षेत्र वो उड़ीसा है, ठीक है, उड़ीसा, उड़ीसा को यहाँ पे प्लस प्लस सिंबल से यहाँ पे दर्शा देना है। एंड यहाँ पे नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, हैदराबाद नगर चिन्ह द्वारा नाम से। तो आपका जो हैदराबाद है ना वो यहाँ पे, तो इसको किस सिंबल से दर्शाएंगे, ये वाला सिंबल से। और ये है ब्रह्मपुत्र नदी चिन्ह द्वारा नाम से, ठीक है, कि ब्रह्मपुत्र नदी कहाँ पे बहती है, तो यहाँ पे आपका ब्रह्मपुत्र नदी बहती है, इस, इस चिन्ह द्वारा दिखाना है। तो यहाँ पे इस तरह से आपको बना देना, ठीक है, ब्रह्मपुत्र नदी। कपास उत्पादक का एक क्षेत्र चिन्ह द्वारा नाम से, तो ये गुजरात है, तो यहाँ पे गुजरात आपको इस तरह से दिखा देना है, ठीक है। इस तरह से आपको पूरे मानचित्र को भरना पड़ेगा और इसको मजबूती के साथ अपने उत्तर पुस्तिका के में संलग्न करना पड़ेगा, ठीक है। तो इस तरह से आज की इस वीडियो में बस इतना ही। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। मिलूंगा एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।